Hello friends, welcome to my channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPRTOU की एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में, जो होने वाली है आपके BackPaper फॉर्म से रिलेटेड। जी हाँ, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स का मेरे पास डाउट भी आ रहा था काफ़ी टाइम से कि मैम हमारे बैक के पेपर फॉर्म जो हैं वो कब आएंगे। सो गाइस, uprtou के BackPaper फॉर्म आ चुके हैं। अगर आपकी अब इन्हें फिल कौन कर सकता है, चलिए इस बारे में मैं डिस्कस करूँगी। उससे पहले आपको पूरा प्रोसीजर समझा देती हूँ। सो गाइस, अगर आपको भी BackPaper फॉर्म फिल करना है, वैसे मैं ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना चुकी हूँ, but still I am explaining this again. तो आपको मेन वेबसाइट पर आना है उसके लिए, और यहाँ पर आपको क्लिक करना है ये एग्जामिनेशन वाले पोर्टल पर। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे आइकन ओपन होंगे। इनमें से आपको क्लिक करना है, आपको दिख रहा होगा ऑनलाइन बैक पेपर पर। जैसे ही आप इसके इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी वेबसाइट थोड़ी स्लो है, ये धीरे धीरे करके ओपन हो जाएगी। जैसे ही आप इस आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ टाइम वेट करना है अगर वेबसाइट प्रोसेसिंग में है। उसके बाद आपके सामने ये सारे ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें नोट डाउन कर लेनी है, समझ लेनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला नोटिस लिखा हुआ है बीएड स्पेशल फिफ्थ सेमेस्टर की आखिरी तारीख 7 जनवरी और अन्य के लिए 10 फरवरी है, ठीक है। उसके बाद इसमें लिखा गया है जिन बच्चों का एनरोलमेंट नंबर 62 से स्टार्ट होता है उनको पहले जा कर के अपना रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्रॉपरली भरना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है तो यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर्स दिए गए हैं जो कि 11 A M to 6 P M तक आप इन पर कॉल करके अपने डाउट्स पूछ सकते हैं अगर कॉल लग जाती है। मोस्ट प्रोबेबली कॉल नहीं लग पाती है तो आप इसमें समझ लीजिएगा जो भी आपका दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट आपको अगर फिल करना है तो आपको यहाँ पर बैक पेपर लिंक या फिर प्रोसीड पर आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे थोड़ा वेट करके आपके सामने ये पोर्टल ओपन हो जाएगा, जिसमें यहाँ पर आपके सामने कुछ ऑप्शंस आएंगे इस तरीके से, जिसमें यहाँ पर फर्स्ट कॉलम में आपको अपना एनरोलमेंट नंबर फिल करना होगा और उसके बाद आप इस पर प्रोसीड पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जिन स्टूडेंट्स ने पहले ही BackPaper फॉर्म फिल कर लिया है उनको प्रिंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको सबको बता दूं, बल्कि आप प्रिंट की जो आपकी ऑनलाइन बैक पेपर है उसकी रिसिप्ट जो आप फीस फिल करेंगे उसकी रिसिप्ट, स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम मतलब गलती करते हैं कि उसकी जो रिसिप्ट होती है आपकी फॉर्म फिल करने की वो आप लोग नहीं लेते हैं, जो कि आपको बाद में प्रॉब्लम कर देती है। तो आपको ऐसी प्रॉब्लम में नहीं पड़ना है, आपको भी इस बात का बिल्कुल क्लियरली ध्यान रखना है कि आपकी जो रिसिप्ट होगी उसको बिल्कुल डाउनलोड करके अच्छे से प्रिंट निकलवा के अपने पास रख लीजिएगा। चाहे तो फ़ोन में भी सेव कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप उसकी 2 कॉपीज़ अपने पास रख सकते हैं, क्योंकि कई बार स्टूडेंट के सामने प्रॉब्लम आती है कि वो BackPaper फॉर्म अप्लाई करते हैं, कर देते हैं, फीस भी सबमिट कर देते हैं, बट बाद में उनके बैक पेपर के आप कह लीजिए admit card नहीं आते या कुछ भी प्रॉब्लम हो जाती है, तो उस टाइम के लिए आपके पास एक प्रूफ रहना चाहिए कि हाँ आपने अपना BackPaper फॉर्म अप्लाई किया था।
तो चलिए उसके बाद एनरोलमेंट नंबर डालने के बाद आप प्रोसीड करेंगे और बाकी की सारी डिटेल्स उसमें फिल कर पाएंगे। यहाँ पर जिन स्टूडेंट्स ने फिल कर दिया होगा ऑलरेडी, वो प्रिंट BackPaper फॉर्म पर ज़रूर क्लिक कर लें। अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं जानते हैं तो आपके लिए ऑप्शन भी दिया गया है, आप यहाँ पर जा कर के भी सर्च कर सकते हैं। उसके बाद एक नोट दिया गया है यहाँ पर, कुछ स्टूडेंट्स के साथ क्या हुआ था कि उनका अमाउंट तो कट गया था बट वो उनके फॉर्म में अपडेट नहीं हुआ था, पेमेंट कंप्लीट नहीं आ रही थी। तो उन स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर uprtou ने लिखा है कि जिन छात्रों का पेमेंट बैंक खाते से कट गया है लेकिन सर्वर पर उनका शुल्क फंस गया है, उनको परेशान नहीं होना है, उनको प्रतीक्षा करनी है और वो अपडेट हो जाएगा, आपको फिर से पेमेंट नहीं करनी है। तो इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद आप इसके अंदर आपके बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, आपका नेम वगैरह, आपका कोर्स आएगा, जो भी जिसमें भी उसमें बैक के लिए जो आपका जब आप फिल करेंगे तो बैक का जो पेपर होगा उसके ऑप्शंस खुद आपके सामने आ जाएंगे। लेकिन कई बार ऐसा होता है आपकी होती तो बैक एक सब्जेक्ट में है या फिर आपकी अगर ज़्यादा सब्जेक्ट में है तो मान लीजिए दो सब्जेक्ट में है, लेकिन जब आप फिल करने बैठेंगे तो आपके सामने चार ऑप्शंस भी ओपन हो सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, आपको चारों नहीं फिल करने हैं, आपके जिन पेपर्स में बैक आई होगी उनको सिलेक्ट करके आपको फिल कर देने हैं। लेकिन जो चार ऑप्शंस आ रहे होंगे ना उसमें इन बात का ध्यान रखिएगा कि उसमें से सिर्फ जिन पेपर्स की आपकी रिजल्ट में नहीं दिए गए हैं नंबर, आपको उनकी बैक फिल करनी होगी। बाकी आप इसको अपने रीजनल सेंटर से भी एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार ऐसे स्टूडेंट्स के साथ हुआ है क्योंकि बैक तो एक एक पेपर में होती है, लेकिन जब वो ऑप्शन चूज़ करते हैं वहाँ जा करके तो चार चार या दो दो ऑप्शन आ रहे होते हैं बैक फिल करने के लिए। तो इस प्रॉब्लम भी आपको नहीं पड़ना है। चलिए गाइस, ये थी सारी इंपॉर्टेंट अपडेट। हाँ, इसको फिल किससे करना है, देखिए गाइस, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के जो अभी दिसंबर 22 वाले जो एग्जाम्स हुए थे उनके पेपर छूट गए थे कुछ स्टूडेंट्स के, कुछ स्टूडेंट्स का जो रिजल्ट आया अभी सभी कोर्सेज़ का नहीं आ पाया है। तो जिन भी कोर्सेज़ का रिजल्ट आया है उनमें से कुछ स्टूडेंट्स की क्लियर नहीं हो पाई है, जो मार्क्स हैं वो कम रह गए हैं, बैक आई है, तो उन सबको भी ये फिल करना है दिसंबर 22। और उससे पहले के स्टूडेंट्स अगर आप हैं और स्टिल आप उससे पहले के स्टूडेंट 2021 के हैं या 2020 के हैं तो भी आप ये BackPaper फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, तो गाइज़ ये थी सारी इंपॉर्टेंट अपडेट। स्टिल आपकी कोई क्वेरी रही है तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। चैनल आपके लिए अगर हेल्पफुल रहता है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगर चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है आपने, वीडियो को एक थम्स अप भी दीजिएगा। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। Bye bye.